Hello everyone अगला question आपके सामने है question क्या बोल रहा है A can build a ball in eight days ठीक है A कोई दिवाल को आठ दिन में मना सकता है B उसी दिवाल को तीन दिन में गरा सकता है ठीक है मतलब A की efficiency किती है A किसी काम को आठ दिन में कर सकता है और B उसी दिवाल को गरा सकता है तीन दिन में तो टूटल बर्ग यहां से निकालना है अपन, LCM जाएगा 24, ठीक है, A की Efficiency कितिया आगई, यहां से प्लस थे, और B की कितिया आगई माइनस 8, यह माइनस 8 क्यों लिखी, क्योंकि A दिवाल बनाने का काम कर रहा है, अगर मैं आपको इस question को अगर detail में समझाने के question करूं, तो आठ दिन में 24 फिट की दिवाल बना रहा है, मतलब एक दिन में 3 फिट दिवाल खड़ी कर रहा है, और B क्या कर रहा है, वो तीन दिन में 24 फिट की दिवाल गिरा दे रहा है, मतलब एक दिन में 8 फिट दिवाल गिरा देता है, ठीक है, यह बात यहां तक समझ में आई, अब तो वो कहा रहा है, अब देखी situation क्या है question में, कि A ने पहले तो क्या किया, चार दिन तक काम किया, मतलब चार ती यह 12 फिट दिवाल, उसने बना दी, उसने 12 फिट दिवाल खड़ी कर दी, फिर क्या हुआ, फिर B जोइन, अब B ने जोइन कर लिया, दोनों की efficiency, यह minus 8 से काम कर आए थी, उसमें से भी इसने 10 फिट गिरा दी, मतलब टोटल आप किती बच्ची 2 फिट दिवाल सिर्फ बनी है, अपन को टोटल बनाने किती है 24 फिट, बच्ची किती, बच्ची दिवाल है 22 फिट, 22 फिट दिवाल को अपन से पूचा है, इन हो मैंने डेस बिल, अलॉन, र यह अंजर आ गए, इसमें कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत हो, तो कमेंट करके बताएं,